Hi friends, welcome to my YouTube channel. Guys, मैं जैसा कि आप लोग को आज हम बात करने वाले हैं polytechnic mechanical engineering fifth semester के चैप्टर फोर machine design के कुंजी का डिजाइन यानी key ऑफ डिजाइन के बारे में जानने वाले हैं। तो आज की वीडियो काफ़ी हेल्पफुल होने वाली है, वीडियो लास्ट तक देखना है तभी आप लोग को सारा टॉपिक क्लियर होने वाला है, क्योंकि ये एग्जाम के बेसिस पे काफ़ी मोस्ट इम्पॉर्टेंट है गाइज। यहाँ पे कुंजी क्या होता है, कुंजी कितने टाइप्स के पाए जाते हैं, इनमें किन कौन कौन से फेलियर होते हैं, ये सारे टॉपिक के बारे में आपको एग्जाम से रिलेटेड काफ़ी मोस्ट इम्पॉर्टेंट होने वाला है। तो चलिए देखते हैं यहाँ पे, जैसा कि आप स्क्रीन के माध्यम से देख पा रहे हैं, machine design जो चैप्टर फोर होने वाला है, design of key यानी कुंजी का डिजाइन। जब हम क्या करते हैं, कोई दो Shoft को अगर हम किसी ने एक माध्यम से जोड़ना होता किन्हीं दो शॉफ्टों को, तो उन दो शॉफ्टों को अगर हम किसके बेसिस पे जोड़ते हैं तो वहाँ पे एक कुंजी भी बेसिस आता है, यानी कुंजी के माध्यम से भी जोड़ते हैं। तो वही बात किया जाए, वो कुंजी किस तरह से होती है, वो कितने टाइप्स की पाई जाती है, उसका यूजेस किस तरह से करते हैं, आपको चैप्टर फोर में पढ़ने को मिलेगा। उनके बीच में इसमें कौन-कौन सी असफलताएं उत्पन्न होती हैं, ये सारे टॉपिक के बारे में आपको इस चैप्टर में पढ़ने को मिलेगा। तो चलिए देखते हैं, सबसे पहले हमारा टॉपिक आता है कुंजी होता क्या है। तो यहाँ पे देखेंगे इसको डिफिनीशन के माध्यम से, तो डिफिनीशन हमारा क्या कहता है कि यह एक ऐसी मशीनी अवयव है, यानी एक ऐसा पार्ट है जो Shoft या पुली के गियर इत्यादि हब या बॉस के सापेक्ष गति को रोकने के लिए प्रयोग की जाती है, या साधारणतः मृदु इस्पात की बनी होती है। मीन्स कहने का मतलब हुआ कि जब हम किसी Shoft के माध्यम से कहीं पे ट्रांसफ़र करना चाहते हैं कोई भी पावर, तो वहाँ पे उस पावर को ट्रांसफ़र करने के लिए हमें एक पुली या फिर गियर इत्यादि लगाने की आवश्यकताएं होती है। तो उस Shoft पे, उस Shoft को, उस जो पुली या फिर गियर को अगर हमें रुकाना है, यानी कहने का मतलब हुआ स्थिर कराना है, तो वहाँ पे Shoft में कुछ खांचे बने होते हैं और प्लस में आपके वहाँ पे गियर या फिर पुली में भी खांचे बने होते हैं। तो जो खांचे हमारे बने होते हैं उन दोनों के बेसिस पे क्या किया जाता है, एक कुंजी के माध्यम से जॉइंट किया जाता है। तो कुंजी आपका सपोज that, जैसा कि आप स्क्रीन के माध्यम से देख पा रहे हैं फिगर, तो फिगर आपका यहाँ पे ये ये पे हमारा ये Shoft दिखाया गया, बीच में हमारा क्या है, Shoft प्रदर्शित किया गया है। और यहाँ पे ये हमारा क्या है, गियर या फिर पुली ले लीजिए, पुली ले लिया गया और यहाँ पे हमारी कुंजी ले ली गई है। अब देख पा रही है जो हमारा Shoft है, गोल गोल जो हमारा Shoft है और इनके बीच में भी आपका कुछ तरह से कुंजी बनाई गई है और साथ में बात करेंगे Shoft में भी किसी एक प्रकार की कुंजी बनाई गई है। उसी के बेसिस पे हमारी कुंजी की भी डिजाइन की जाती है, यानी कुंजी की भी डिजाइन की जाती है और कुंजी को क्या करते हैं, बाहर से ठोक देते हैं और ठोकने के बाद हमारा Shoft और गियर या फिर पुली आसानी से जाम हो जाता है। और जब उसे आवश्यकताएं पड़ती है उसे निकालने की, तो कुंजी को क्या करते हैं, हम बाहर निकाल देते हैं और निकालने की वजह से हमारा दोनों Shoft और पुली अलग-अलग भी कर सकते हैं। यानी कहने का मतलब हुआ इनको हम आसानी से जोड़ा जा सकता है या फिर निकाला जा सकता है। सपोज that आप माने होंगे, देखे होंगे जो ट्रैक्टर वगैरह में होते हैं, ट्रैक्टर वगैरह सपोज that आप देखे होंगे जोताई वगैरह होता है या फिर खेत वगैरह जोतते हैं तो उसमें जो फार वगैरह लगाए जाते हैं, उन दो जो फार हमारा ट्रैक्टर से जोड़ा जाता है तो उनके बीच में एक कुंजी के माध्यम से जोड़ा जाता है। किसके माध्यम से जोड़ा जाता है, एक पिन होती है। किसके माध्यम से, एक पिन होती है, तो वही हमारा क्या कहलाता है, एक प्रकार का हमारा कुंजी कहलाता है। सपोज that वो भी हमारी एक कुंजी ही होती है। और आप देखे होंगे आ, कोई बड़ी-बड़ी मशीनों पर क्या होता है, अगर आपका हमारा Shoft हो गया, ये हमारा Shoft हो गया, Shoft में कुछ ना कुछ किसी प्रकार के एक खांचे बने होते हैं। किस तरह से बने होते हैं, खांचे बने होते हैं। तो ये खांचे क्यों बने होते हैं, जब हमें कि दूसरा, दूसरी ड्राइव जोड़नी होगी, यानी कहने का मतलब पुली जोड़ना होगा या फिर गियर जोड़ना होता है, तो गियर में भी खांचे बने होते हैं और आसानी से हम कुंजी को क्या कर देते हैं, फिट कर देते हैं और फिट करने की वजह से हमारा प्रोसेस कंप्लीट हो जाता है। और सपोज that आप देखे होंगे, एक एग्जांपल मैं फिर से समझाने की कोशिश करूंगा आपको। चारपाई देखे होंगे तो चारपाई में जो चार चारों कोने पे हमारे वो पावे होते हैं, उनके बेसिस पे एक खपीस छोटी जाती है, यानी कहने का मतलब एक कुंजी ठोकी जाती है। अगर वो हिलता है तो हिलता है तो क्या किया जाता है, एक कुंजी ठोक देते हैं, जिनके ठोकने यानी फिक्स होने पर हमारा वो फिक्स हो जाता है, यानी कहने का मतलब है पूर्ण रूप से फिक्स हो जाता है और वो हिलता उलता नहीं है। तो वो जो खोची गई यानी कि जिनके माध्यम से हमारा वो पार्ट नहीं हिल रहा है, वो प्रोसेस नहीं हिल रहा है, वो हमारा क्या कहलाता है, कुंजी कहलाता है। चलिए देखते हैं ये कुंजी हमारी कितने टाइप्स की पाई जाती हैं, इनके बारे में देखेंगे। तो आपका ये टोटल आठ प्रकार की पाई जाती हैं। कुंजी हमारी कितनी टाइप्स की पाई जाती हैं, ये टोटल आठ प्रकार की पाई जाती हैं। तो चलिए देखते हैं यहाँ पे कितने टाइप्स की पाई जाती हैं, आठ प्रकार की। तो आठों प्रकार में के बारे में हम जानेंगे। तो पहला जो हमारा टॉपिक होने वाला है गाइज, यहाँ पे आपका देखेंगे ये सैडल कुंजी क्या होता है। क्या होता है सैडल कुंजी, क्या होता है, इसको डिफिनीशन के माध्यम से देखेंगे तो डिफिनीशन हमारा क्या कहता है कि यह कुंजी घर्षण के कारण शक्ति को पारेषण करती है, अतः इसका प्रयोग कम शक्ति संचरण के लिए किया जाता है। मीन्स कहने का मतलब हुआ कि जो सैडल कुंजी होती है वो हमारा कहाँ होता है, इसका यूजेस घर्षण को कम करने के लिए या फिर शक्ति को पारेषण करने के लिए कहाँ पे उसके कौन सी कुंजी का प्रयोग किया जाता है, सैडल कुंजी का प्रयोग किया जाता है। सपोज that आपको एक नंबर में क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि घर्षण या फिर शक्ति पारेषण करने के लिए कौन सी कुंजी का प्रयोग करते हैं, तो आपको लिखना क्या है, सैडल कुंजी होती है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट, वहीं पे बात किया जाए वर्गाकार शंख कुंजी। वर्गाकार शंख कुंजी हमारा किस तरह से होता है गाइस, आपका यहाँ पे बात करें एक वर्ग टाइप में, मींस कहने का मतलब हुआ कि एक इसी तरह से हमारी ये कुंजी होती है जिनके बेसिस पे हम क्या करते हैं, मींस कहने का मतलब है आधा पार्ट तो हमारा ये Shoft में होता है और आधा पार्ट हमारा गियर या पुली में होता है। और उसी तरह हमारा जो सैडल कुंजी होती है वो एक आयताकार होती है, यानी कहने का मतलब वो बड़ी होती है और यहाँ पे कुछ एक बेसिस पे कहने का मतलब है एक खोचे बने होते हैं। क्या होता है कि जो पार्ट होता है वो केवल गियर या फिर Shoft में ही ठोकी जाती है। सपोज that आपने चारपाई वगैरह में देखा होगा, यानी केवल एक में ही खांचे बने होते हैं, जो क्या करता है एक में ठोकने के बाद वो आपसी में आपस में क्या कर देता है, पूर्ण रूप से इकट्ठा होकर, मतलब कहने का मतलब है वो बिना घर्षण से, मतलब कहने का मतलब हो वो फिक्स हो जाता है। चलिए नेक्स्ट बात के जब वर्गाकार, तो वर्गाकार कुंजी का प्रयोग कहाँ करते हैं, तो देखेंगे इसको डिफिनीशन के माध्यम से। तो डिफिनीशन हमारा क्या कहता है, इस कुंजी के अनुप्रस्थ काट वर्गाकार होता है, इसकी अनुप्रस्थ काट का आधा भाग Shoft में तथा आधा भाग जोड़े जाने वाले, जोड़े जाने वाले गियर या फिर पुली में होता है। सपोज that मैंने आपको वही बताया। नेक्स्ट बात की जाए आयताकार या फिर फ्लैट कुंजी। आयताकार भी कुंजी आपका सैडल कुंजी के बेसिस पे होता है। तो यहाँ पे देखेंगे इसको डिफिनीशन के माध्यम से, तो डिफिनीशन हमारा क्या कहता है कि इस कुंजी की अनुप्रस्थ काट आयताकार होती है, कुंजी की चौड़ाई मोटाई की अपेक्षा अधिक होती है। मीन्स कहने का मतलब हुआ कि जो आयताकार कुंजी होती है, जो उसकी चौड़ाई होती है उसकी मोटाई की अपेक्षा अधिक मानी जाती है, अधिक अधिक होती है, तो वो कुंजी हमारा क्या कहलाता है, आयताकार कुंजी होता है। सपोज that आपको माने होंगे, देखेंगे होंगे आयताकार कुंजी आपका कुछ इस तरह से होती है, मतलब जो उसकी चौड़ाई होती है ज़्यादा होती है और मोटाई हमारी क्या होती है, कम होती है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट बात की जाए, नेक्स्ट आता है हमारा जिब हेड कुंजी। अब जिब हेड कुंजी को देखेंगे तो जिब हेड कुंजी हमारा क्या होता है इसके बारे में देखेंगे तो इसको डिफिनीशन के माध्यम से देखेंगे तो डिफिनीशन हमारा क्या कहता है गाइस, आपको मैं बता दूं कि कुंजी को आप डिफिनीशन के बेसिस पे देख लीजिए और डिफिनीशन के बेसिस पे आपको मैं फिगर के माध्यम से सारे टॉपिक को क्लियर कर दूंगा कि हमारी कुंजी किस तरह से होती है, फिगर के माध्यम से भी मैं आपको दिखाने की कोशिश करूंगा। तो चलिए देखते हैं इसको, जिप कुंजी को। तो जिप कुंजी हमारा डिफिनीशन क्या कहता है, इस कुंजी के अनुप्रस्थ काट वर्गाकार या फिर आयताकार होता है। मीन्स कहने का मतलब हुआ कि वर्गाकार भी होता है और आयताकार भी होता है। मीन्स यहाँ पे दोनों बेसिस पर प्रोसेस पाए जाते हैं। आगे बात की जाए, इसकी सहायता से कुंजी के दो जोड़े जाने वाले भागों को आसानी से निकाला जा सकता है। इसका प्रयोग कंपन को रोकने के लिए किया जाता है। मीन्स यहाँ पे कोई पार्ट में अगर कंपन आ रहा है, यानी कहने का मतलब है वाइब्रेट कर रहा है, वाइब्रेशन हो रहा है, या फिर कहने का मतलब कंपन हो रहा है, तो उनको कम करने के लिए कौन सी कुंजी का प्रयोग करते हैं, जिब हेड कुंजी का प्रयोग करते हैं। ये वर्गाकार और आयताकार यानी दोनों प्रकार से पाए जाते हैं। चलिए नेक्स्ट बात किया जाए, नेक्स्ट बात किया जाए आपका गोल कुंजी। तो गोल कुंजी आपका सपोज that देखिए समझ में आ ही रहेगा गोल कुंजी हमारा किस तरह से होता है। तो गोल कुंजी आपका गोले प्रकार का होता है, यानी कहने का मतलब एक वृत्त के आकार का होता है, वो हमारा क्या होता है, चौड़ा होता है, जिसके बेसिस पे हमारा ये इस तरह से ये गोल कुंजी कहलाता है। तो गोल कुंजी को भी डिफिनीशन के माध्यम से देखेंगे तो डिफिनीशन हमारा क्या कहता है कि इसका अनुप्रस्थ काट गोलाकार होता है। इनको ऐसे स्थानों पर प्रयोग किया जाता है जहाँ कम शक्ति पारेषण किया जाता है, यानी जो पावर होता है, पावर हमें कम आवश्यकता पड़ती है तो वहाँ पे हमें इस कुंजी का प्रयोग किया जाता है, क्योंकि ये फिसलता ज़्यादा है। ये कुंजी हमारा क्या होता है, फिसलने की संभावनाएं अत्यधिक होती है, इसीलिए इस, इस कुंजी का प्रयोग बिल्कुल कम करते हैं। नेक्स्ट बात की जाए वुंडरफ कुंजी क्या होती है, वुंडरफ कुंजी क्या होती है, इसको देखेंगे तो डिफिनीशन हमारा क्या कहता है कि यह वृत्ताकार डिस्क सेगमेंट के आकार की होती है। इस कुंजी का प्रयोग अधिकतर मशीन औजारों को ऑटोमोबाइल्स में किया जाता है। मीन्स कहने का मतलब हुआ कि जो फोर व्हीलर्स वाहन होती है वहां पे वुंडरफ कुंजी का प्रयोग करते हैं ज्यादातर। नेक्स्ट बात की जाए पंख कुंजी, तो पंख कुंजी हमारा क्या कहता है, डिफिनीशन के माध्यम से देखेंगे तो डिफिनीशन हमारा क्या कहता है कि यह कुंजी दो संबंधित किए जाने वाले भागों में एक भाग के साथ जुड़ी होती है तथा एक विशेष प्रकार के समांतर कुंजी या घुमाव को भी रोकती है। मीन्स जो पंख कुंजी होती है वो हमारी किस तरह से होती है, एक जैसे कि आपका एक विशेष इस तरह से कुंजी होती है, यानी एक पार्ट तो हमारा क्या होता है, गियर और Shoft के बेसिस पे जुड़ा होता है, यानी ज्वाइंट कर दिया जाता है, बल्कि जो एक पार्ट होता है वो बाहर की ओर होता है, यानी ना उसे निकलने देता है ना वो फिसलने देता है। ऐसी कुंजी हमारी क्या कहलाती है, पंख कुंजी कहलाती है। सपोज that ज़्यादा स्पीड में कर, कार्य करने वाले प्रोसेस पे मतलब मीन्स कहने का मतलब है माध्यम पर इस कुंजी का प्रयोग करते हैं। चलिए नेक्स्ट बात की जाए स्प्लाइन कुंजी क्या होती है। स्प्लाइन कुंजी को हम देखेंगे डिफिनीशन के माध्यम से। डिफिनीशन हमारा क्या कहता है कि यह कई आयताकार चाबियों को Shoft के साथ जुड़ा हुआ बनाया जाता है, इसका स्प्लाइन कहते हैं। मीन्स कहने का मतलब हुआ कि जो ये स्प्लाइन कुंजी हमारी होती है वो कई बेसिस पे, मानी कहने का मतलब है कई सारे खांचे बने होते हैं। किस तरह से ये हमारे कई सारे से खांचे बने होते हैं, तो इन खांचों को क्या किया जाता है, ऐड कर देता है और ऐड करने के बेसिस पे वो हमारा Shoft और गियर क्या करते हैं, आपस में इकट्ठा होकर इकट्ठा होकर वो स्थिर हो जाता है। तो ऐसी सारी कुंजियों के बारे में I hope कि आप लोग को सारा टॉपिक क्लियर हो गया होगा। तो चलिए बात करें आपको फिगर के माध्यम से। तो फिगर जैसा कि आप स्क्रीन के माध्यम से देख पा रहे हैं, यहाँ पे गाइस आपको छह प्रकार की कुंजी को दिखाया गया है। यहाँ पे आपका एक स्क्वायर कुंजी, यानी कहने का मतलब है स्क्वायर कुंजी को भी मैंने दिखाया गया और feather key दिखा, दिखाया गया है, जिब हेड को भी मैंने दिखाया गया है, वहीं पे saddle key और wood ruff key और टेंगेंट की, यानी आपके छह प्रकार के कुंजी को यहाँ पे आपको मैंने दिखाया। तो ये कुंजी आपकी कुछ इसी तरह से टाइप्स की पाई जाती है। I hope guys यहाँ पे आप लोग को कुंजी का डिजाइन और कुंजी क्या होती है, कुंजी टाइप्स कितने होते हैं, I hope कि आप लोग को सारा टॉपिक के बारे में क्लियर हो गया होगा। तो बस गाइस आज के लिए इतना ही। वीडियो पसंद आई हो तो चैनल पे नए हो चैनल को कीजिए सब्सक्राइब और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करने की कोशिश कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।